So hey guys welcome back to my channel. आज इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे Scholarship के बारे में। E kalyan Scholarship से आप लोग रूबरू होंगे एंड उसी पे आज पूरे वीडियो में बात करेंगे। सो, ऐसे ही वीडियो आप लोग अगर पाना चाहते हो, फ्यूचर में भी Scholarship से रिलेटेड कोई भी अपडेट पाते रहना चाहते हो तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा। बिहार के लिए स्पेशली ये चैनल काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तो बिहारी लोग इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। बिना देरी के हम इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम लोग बात करेंगे कि कैसे अप्लाई करना है। अभी थोड़ा दिन पहले, थोड़ा दिन पहले क्या, मैंने एक दिन पहले वीडियो बनाया है बिहार मुख्यमंत्री मेधावृत्ति योजना 2020। तो आप उस वीडियो को नहीं देखे हो तो जाके देख लो, उसमें सारा प्रोसेस मैंने बता रखा है और क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स वगैरह जो जो बेसिक चीज़ें होती हैं किसी भी फॉर्म को भरने के लिए उसमें समझा रखा है। इसमें मैं सिर्फ प्रैक्टिकल करके बताऊंगा, जैसा मैंने प्रॉमिस किया था पिछले वीडियो में कि मैं प्रैक्टिकल वीडियो लाऊंगा, सो वही मैं इसमें करके बताऊंगा। काफ़ी इजी है दोस्तों एंड आप लोग आराम से कर सकते हो, साइबर कैफे जाने का कोई ज़रूरत ही नहीं है आपको। तो आप इस वीडियो को पूरे अच्छे से देखना। अगर वीडियो ज़रा सा भी पसंद आए थोड़ा सा भी तो आप इस वीडियो को लाइक कर देना एंड शेयर कर देना अपने। सो ये वीडियो लड़कियों के लिए है, लड़के ना देखें तो, या लड़के भाई वगैरह होंगे लड़की का जो भी देख ले, नॉलेजेबल वीडियो है, कोई भी देख सकता है। तो चलिए क्या क्या करना है प्रोसेस सब देख लेते हैं बिना देरी किए। तो दोस्तों सबसे पहले आपको अपना क्रोम ब्राउज़र ओपन कर लेना है एंड वहाँ पे टाइप करना है E kalyan। आप लोग को इतना पता होगा, वहाँ पे आप लोग E kalyan type कर लोगे। और इसके बाद आपको वेबसाइट का लिंक खुलकर आ जाएगा। तो यहाँ पर हिंदी में लिखा हुआ रहेगा E kalyan, उस पर आपको क्लिक करना है, इस पर नहीं करना है जो इंग्लिश में है वो यूपी वालों के लिए है। तो इस पर आप लोग क्लिक कर लेंगे। चलिए क्लिक करके देखते हैं नेक्स्ट पेज में क्या खुलता है। उसको आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस दिखने को मिल जाएगा एंड आप यहाँ पर आपको बहुत सारा लिंक भी प्रोवाइड किया हुआ है। सो ये सब आपका काम का नहीं है, आपका सबसे ऊपर में ये ब्लू कलर में दिख रहा है उस पर क्लिक करना है, ठीक है। इस पर क्लिक करिएगा, आपको वहाँ पर एक और लिंक मिलेगा। चलिए इस पर क्लिक करके चेक कर लेते हैं वो लिंक कौन सा है एंड किस पे आपको क्लिक करना है। सो यहाँ पर एक नया इंटरफेस खुल चुका है और यहाँ पर ये सब पे आपका कोई मतलब नहीं है ये सबसे। चलिए नीचे आपको वो वाला लिंक दिया हुआ होगा और यहीं पे प्लस टू माध्यमिक प्लस टू है, यहीं पर है आपका, और नीचे में आपका टेंथ वालों के लिए। तो ये वीडियो सिर्फ पता है आप लोग को, ये सब पे आपको क्लिक नहीं करना जो मैं कटकुट लगा रहा हूँ, ठीक है। और नीचे टेंथ वालों के लिए तो ये सिर्फ वीडियो उनको लिए है, ट्वेल्थ वालों के लिए, जिस पे मैं अंडरलाइन कर रहा हूँ ना, वही आपको क्लिक करना है। इस पर आप लोग क्लिक करिएगा, आपको एक नया इंटरफेस खुल जाएगा और उस पर सारा चीज़ बताया रहेगा, ठीक है। और नीचे टेंथ वालों के लिए तो नेक्स्ट वीडियो में टेंथ वालों के लिए भी कुछ वीडियो आएंगी, तो आप लोग वीडियो को देखो अच्छे से और सब्सक्राइब कर दो इस चैनल को और लाइक भी कर दो वीडियो को। इस पर क्लिक करते हैं, उसके बाद देखिए ये ऐसा इंटरफेस खुल जाता है। उसके बाद इस इंटरफेस में कुछ गाइडलाइंस भी दिया हुआ है, इसको ध्यान से पढ़ लीजिएगा, आप ही लोग के लिए दिया जाता है ये गाइडलाइंस ताकि आपसे कोई गलती ना हो। तो इसमें बैंक अकाउंट को डालना है, मतलब आधार नंबर जो मैंने बता रखा है, पिछले वीडियो का लिंक होगा डिस्क्रिप्शन में एंड I button में, वो देख लीजिएगा, एक्सप्लेन है पूरा ये सब उसमें गाइडलाइंस। तो ये नीचे में स्टेप भी बताया गया कैसे कैसे आपको फिलअप करना है, तो वो सब मैंने बता रखा है पिछले वीडियो में, वो लोग आप देख लीजिएगा ध्यान से, और काफ़ी वो अच्छी वीडियो है और कल ही बनाया था। तो चलिए हम लोग यहाँ पर अप्लाई कैसे करते हैं वो जान लेते हैं। तो यहाँ पर रेड कलर में आप लोग दिख रहा होगा क्लिक here to apply, तो इस पर क्लिक कर देंगे। सिंपल सा आपको एक नया इंटरफेस दिखने को मिलेगा और यहाँ पर आपको रजिस्ट्रेशन नंबर, आपने ट्वेल्थ नंबर पर जो भी रजिस्ट्रेशन नंबर भर देंगे उस पर जितना भी आपका ट्वेल्थ में मार्क्स आया था 500 में से वो वहाँ पर भर के फिर यहाँ पर कैप्चा कोड आप लोग दिख रहा होगा, ठीक है। एज it is जो लिखा हुआ है कैपिटल लेटर में हो या स्मॉल लेटर में आप लोगों को भर देना है। वहाँ पर भरने के बाद आपको क्या करना है, सिंपल सा आपको लॉगिन कर लेना है। आपका रजिस्ट्रेशन नंबर हो गया, मार्क्स हो गया, फिर लॉगिन कर लीजिएगा तो आपको यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर देना होगा। आपका जो भी मोबाइल अभी यूज़ कर रहे हो करेंटली, जो भी मोबाइल में उस दीजिएगा, वो उस पर एक ओ टी पी आएगा, भरिएगा। उसके बाद आपको सारा फॉर्म फिलअप करना पड़ेगा और फॉर्म फिलअप करके आपको फाइनलाइज सबमिट वगैरह करना पड़ेगा। तो चलिए हम लोग देख लेते हैं आगे का प्रोसेस क्या है। पहले आप लोग जनरेट ओ टी पी क्लिक कर लीजिए, उसके बाद आपको नए पेज पे मिलते हैं हम लोग। तो आपका नेक्स्ट पेज का इंटरफेस कुछ इस प्रकार है। आपको यहाँ पर लिखा आ जाएगा आपका नाम जो भी है, उसके बाद नीचे लिखा हुआ रहेगा अपडेट बैंक डिटेल्स, फिर फाइनलाइज एप्लीकेशंस, दोनों रहेगा। तो आपको सबसे पहले अपडेट बैंक डिटेल्स से करना है, तो उस पर क्लिक करते हैं और क्लिक करिएगा तो आपको नया पेज आ जाएगा आपका जो जो तो ये आपका फॉर्म खुलकर आ गया। ये इंटरफेस है, इसमें सब आपका दिया हुआ रहेगा, कुछ कुछ और कुछ कुछ भरना रहेगा। तो क्या क्या भरना है वो देख लेते हैं हम लोग। हाँ तो सो आप यहाँ पर देख सकते हैं आपका नाम, आपके माता पिता का नाम सब कुछ दिया हुआ रहेगा। तो रजिस्ट्रेशन नंबर भी आपका लिखा हुआ रहेगा। यहाँ पर डीओ भी डालना रहेगा, आपका आधार पर जो नाम है वो डालना रहेगा, आधार नंबर डालना रहेगा, वेरीफाई कर लेना है, ठीक है। डीओ भी तो डालना ही है, मोबाइल नंबर डालना है, एफ सी कोड डालना है, आपका बैंक पासबुक में सब दिया रहेगा और बैंक में जो नाम होगा वो डाल दीजिएगा। बैंक ब्रांच आपका ऑटोमेटिकली ले लेगा अगर आप I F C code सही सही डालते हुए तो। उसके बाद बैंक अकाउंट नंबर नीचे डालना रहेगा, उसको फिर दोबारा कंफर्म करना रहेगा। चलिए नीचे भी देख लेते हैं नीचे का स्लाइड में क्या है। यही है, बैंक अकाउंट कंफर्म कर लेंगे, फिर सेव पे क्लिक करना है, फिर फाइनलाइज अकाउंट करना है। फाइनलाइज अकाउंट पीछे था आपको, बैंक डिटेल्स के नीचे था, तो ठीक है। चलिए हम करके दिखा देते हैं, ज़्यादा कन्फ्यूजन आपको क्रिएट हो सकता है। तो दोस्तों मैंने फॉर्म फिलअप कर दिया सारा का सारा सही सही, आप भी सही सही करना। अब कुछ नहीं करना है आपको, सेव पे क्लिक करके आपको सिर्फ आगे बढ़ना है। उसके बाद आपको इस मेन्यू पर चलाना है, उसके बाद फाइनलाइज एप्लीकेशन दिख रहा होगा, उस पर क्लिक करके आपको नेक्स्ट पेज में कुछ इस प्रकार का इंटरफेस मिलेगा। आप लोगों को क्या करना है, आप लोगों को पढ़ लेना है। ये अनमैरिड वालों के लिए है एंड टेंथ प्लस टू वालों के लिए है। तो ये सब पढ़ के आप लोग को दोनों टिक कर लेना है सिंपल सा। फिर फाइनल सबमिट यहाँ पर आप लोग को दिख रहा होगा नीचे रेड कलर में, हाँ यही वाला दिख रहा होगा। और उसके बाद इस पर क्लिक कर दीजिएगा, आपका लगभग काम खत्म हो चुका है। यहाँ पर यहाँ पर फाइनल सबमिट हम लोग देख लेते हैं और नीचे एप्लीकेशन प्रीव्यू वगैरह दिया रहता है, क्या चल रहा है आपके एप्लीकेशन सब, वो सब दिखाना रहता है। तो इसको हम लोग कर लेते हैं दोनों को क्लिक एंड देख लेते हैं आगे क्या करना है। तो दोनों को हम सेलेक्ट कर लेते हैं, उसके बाद फाइनल पे सबमिट करते हैं तो आपका हो जाता है ख़त्म यहीं पे step.
And if you have any type of problem related to this scholarship matters, then comment below in comment box, I will reply.
As soon as possible. तो मिलते हैं हम लोग अगले वीडियो में कुछ नए अपडेट के साथ, कुछ नए Scholarship न्यूज़ के साथ। तब तक के लिए हमारे साथ बने रहिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करना नहीं भूलिएगा। पढ़ते रहिए एंड आगे बढ़ते रहिए।